आपने बोला कि फ्री हैंड है पुलिस को। छह साल में लगभग एक से ज्यादा एनकाउंटर्स हुए हैं Uttar Pradesh में। क्या लगता है कि ये आप लोगों की कोई एनकाउंटर पॉलिसी है या फिर पहले भी अपराध होते थे, पहले भी कोशिश होते थे कि अपराधियों पर नकेल कसी जाए, लेकिन एनकाउंटर इस टेन्योर में या आप 600 लोग छह साल में बहुत ज्यादा करे आप लोगों ने, ये एनकाउंटर पॉलिसी क्या है सर आपकी?
नहीं, ये एक नैरेटिव जनरेट किया जाता है कि एक पॉलिसी है। एनकाउंटर कभी भी किसी भी स्टेट की पॉलिसी नहीं हो सकती और यहाँ की भी नहीं है। एनकाउंटर एक बहुत छोटा सा सबसेट है एक पूरे, अगर हम लॉ एंड ऑर्डर के पैराडाइम को देखें तो उसमें अगर आप देखें कि कितने अभियुक्तों पे कार्रवाई हुई, कितनों की जो गैंगस्टर एक्ट छियासी से चल रहा है उसका कोई सदुपयोग पहले नहीं होता था, अरबों रुपए की संपत्ति जब्त की गई, लोगों ने अपने सरकारी ज़मीनों पे बिल्डिंग्स बना रखी थी, उसको लीगली ध्वस्त किया गया।
ठीक।
तो ये सब चीज़ें, वो तो एक बहुत छोटा सा सबसेट है। हाँ, जहाँ पे सामने सामने की मुठभेड़ हुई है, पुलिस वाले भी शहीद हुए हैं, हमारे पुलिस वाले भी मारे गए हैं। ऐसी भी घटना हुई जहाँ पर आठ आठ पुलिसकर्मी मारे गए। दिन दहाड़े प्रयागराज में हमारे दो सिपाही मारे गए जो कि एक विटनेस को सुरक्षा दे रहे थे, उनकी क्या गलती थी? इन चीज़ों को भी देखना चाहिए। पुलिस ने जो सेक्रीफाइसेस किए हैं और जो चेंजेस आए हैं, वो हमने डेढ़ लाख से ज़्यादा लोगों की भर्ती की है, इसमें हमारा एज प्रोफाइल कम हुआ है, हमने स्पेशल कोर्ट्स बनाए हैं, महिलाओं की सुरक्षा के लिए विशेष अभियान चलाया है, विशेष एक कार्यक्रम चला है मिशन शक्ति का। महिलाओं से संबंधित अपराधों के कन्विक्शन में आज Uttar Pradesh का स्थान प्रथम है पूरे पूरे देश में। ये आप एनसीआरबी के डेटा से कंफर्म कर सकते हैं।
ठीक है।